नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में जनप्रतिनिधियों का मानदेय बढ़ा, मुखिया को पच्चीस सौ रुपये। Jharkhand सरकार ने पंचायती राज प्रतिनिधियों को मिल रहे वेतन और भत्ते में बढ़ोतरी का निर्णय किया है। बुधवार को प्रोजेक्ट भवन मंत्रालय में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में हुई राज्य मंत्रिपरिषद की बैठक में वेतन और भत्ता बढ़ाने संबंधी पंचायती राज विभाग के प्रस्ताव को स्वीकृति प्रदान की गई। इस निर्णय के अनुसार जिला परिषद अध्यक्ष का वेतन दस हजार से बढ़ाकर बारह हजार रुपये प्रति माह कर दिया गया, जबकि जिला परिषद उपाध्यक्ष का मासिक वेतन पचहत्तर सौ रुपये से बढ़ाकर दस हजार रुपये किया गया। वहीं पंचायत समिति प्रमुख का वेतन पाँच हजार रुपये मासिक से बढ़ाकर आठ हजार रुपये, उप प्रमुख का वेतन तीन हजार से बढ़ाकर चार हजार रुपये कर दिया गया। इसके अलावा मुखिया का वेतन एक हजार से बढ़ाकर अढ़ाई हजार रुपये और उप मुखिया का वेतन पाँच सौ से बढ़ाकर बारह सौ रुपये करने का निर्णय कैबिनेट की बैठक में हुआ है। इसके अलावा पंचायती राज प्रतिनिधियों के दैनिक भत्ता और यात्रा भत्ता में भी बढ़ोतरी की गई। पंचायती राज प्रतिनिधियों का दैनिक भत्ता एक सौ पचास रुपये से बढ़ाकर दो सौ रुपये प्रतिदिन किया गया। Jharkhand में मौसम का मिजाज बदला हुआ है। पिछले कई दिनों से Jharkhand के अलग अलग जिलों में लगातार तेज आंधी के साथ बारिश देखने को मिल रही है। इस बारिश के बीच भी लोगों को गर्मी से कुछ खास राहत नहीं मिल रही है। मौसम विभाग पूर्वानुमान के मुताबिक अगले दो से तीन दिनों में तापमान में बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है। Jharkhand के कई जगहों में बारिश होने की उम्मीद है। मौसम विभाग की माने तो आज राज्य के दक्षिणी और निकटवर्ती मध्य भाग में बारिश के आसार हैं। मौसम केंद्र रांची के पूर्वानुमान के मुताबिक Ranchi, खूंटी, सरायकेला, खरसावां, गुमला, सिमडेगा, पश्चिमी सिंहभूम, पाकुड़ और dumka जिले के कुछ भागों में बारिश होगी। इधर विभाग ने मौसम के बदलते रुख को देख येलो अलर्ट जारी किया है। जेएसएससी में 921 पदों पर नियुक्ति। Jharkhand के Ranchi जिले में नगरपालिका सेवा में कुल 921 पदों पर नियुक्ति होगी। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने बुधवार को Jharkhand नगरपालिका सेवा संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 का विज्ञापन जारी कर दिया है। इस प्रतियोगिता परीक्षा में सम्मिलित होने के लिए 20 जून से 19 जुलाई तक ऑनलाइन आवेदन भरे जाएंगे। वहीं 21 जुलाई तक इसका परीक्षा शुल्क जमा कर सकेंगे, जबकि 23 जुलाई तक फोटो व हस्ताक्षर अपलोड कर सकेंगे। वहीं 25 से 27 जुलाई तक अभ्यर्थी अपने नाम, जन्मतिथि, ईमेल आईडी व फोन नंबर छोड़ अन्य त्रुटियों का संशोधन कर सकेंगे। आयोग द्वारा जारी विज्ञापन के अनुसार 12 गार्डन अधीक्षक, 10 वेटनरी ऑफिसर, 24 सैनिटरी व फूड इंस्पेक्टर, 645 सैनिटरी सुपरवाइजर, एक सौ चौरासी राजस्व निरीक्षक और 46 विधि सहायक की नियुक्ति होगी।
पलामू में 10 मुसहर परिवार को मिला आवासीय जमीन पट्टा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के निर्देशानुसार पलामू के नीलांबर पीताम्बर प्रखंड की नौडीहा पंचायत स्थित कोयरी पतरा गांव में 10 मुसहर परिवार के बीच आवासीय भूमि का पट्टा वितरण किया गया। सभी परिवारों को सरकार की ओर से तीन तीन डिसमिल आवासीय भूमि बंदोबस्ती की गई। अब मुसहर परिवार आवंटित भूमि पर अपना घर बनाकर रह सकेंगे। घर बनाने के लिए सभी मुसहर परिवार को अंबेडकर आवास योजना से जल्द लाभान्वित किया जाएगा। बता दें कि पूर्व में भी जिले के लोगों को जमीन का पट्टा उपलब्ध कराया गया था। इधर 10 मुसहर परिवारों को जमीन का पट्टा मिलते ही उनके चेहरे पर खुशी देखी गई। मुख्यमंत्री के निर्देश पर वैसे मुसहर परिवार जिनका अब तक आधार कार्ड नहीं बना है, उनको चिन्हित करते हुए सभी का आधार कार्ड बनाया जाएगा। इसके अतिरिक्त मुख्यमंत्री ने सभी परिवार को सरकारी योजनाएं जैसे सर्वजन पेंशन योजना, मुख्यमंत्री पशुधन योजना आदि से लाभान्वित करने का निर्देश दिया है। Jharkhand में बीजेपी का महाजनसंपर्क अभियान एक महीने तक कार्यक्रम। मोदी सरकार के नौ साल पूरे होने पर Jharkhand में भाजपा महाजनसंपर्क अभियान चला रही है। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने बताया है कि Jharkhand में जनसंपर्क अभियान को चार क्लस्टर में बांटकर चौदह लोकसभा क्षेत्र, इक्यासी विधानसभा क्षेत्र और उनतीस हजार चार सौ चौंसठ बूथों के लिए कार्यक्रम की रचना की गई। यह कार्यक्रम पूरे एक महीने तक चलेगा। संगठन महामंत्री प्रदीप वर्मा ने बताया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के काम के नौ साल पूरे हो गए। इस बेमिसाल नौ साल को लेकर भाजपा बूथ स्तर पर कार्यक्रम आयोजित करेगी, जिसमें घर घर जाकर लोगों को इस नौ साल की उपलब्धियों को गिनाने का काम किया जाएगा। सीमित परीक्षा देकर अब सिपाही नहीं बन पाएंगे दरोगा। Jharkhand में वर्ष 2016 में एएसआई से दरोगा में प्रोन्नति में जिस 25 प्रतिशत पद को छीन लिया गया था, वह फिर से बहाल हो गया है। बुधवार को राज्य मंत्रिपरिषद की इस पर मुहर लग गई। अब पूरे 50 प्रतिशत पदों पर एएसआई को प्रोन्नति मिलेगी। वर्ष 2016 के पहले दरोगा के पद पर 50 प्रतिशत सीधी बहाली से और 50 प्रतिशत एएसआई को प्रोन्नति देकर भरने का नियम था। रघुवर सरकार में तेज तरार सिपाहियों को सीधे दरोगा के पद पर बहाल करने के लिए एक नियमावली लागू की गई थी। इसमें सीधे बहाली के 50 प्रतिशत पदों से छेड़छाड़ नहीं की गई थी। बता दें, एएसआई से दरोगा में प्रोन्नति वाले 50 प्रतिशत पदों में छेड़छाड़ कर उक्त नियमावली में यह लागू किया गया कि 25 प्रतिशत सीमित प्रतियोगिता परीक्षा देकर सिपाही सीधे दरोगा बन पाएंगे और केवल 25 प्रतिशत दरोगा का पद ही एएसआई को प्रोन्नति देकर भरा जाएगा। Jharkhand में तेरह जिलों के डीईओ को नोटिस जारी, खराब रिजल्ट आने पर मांगा स्पष्टीकरण। Jharkhand में स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने इंटरमीडिएट के कला और वाणिज्य में खराब रिजल्ट वाले जिले के जिला शिक्षा पदाधिकारियों से स्पष्टीकरण मांगा है। कला के रिजल्ट में फिसल रहने वाले पाकुड़, गोड्डा, साहेबगंज, पलामू, dumka व गढ़वा, वहीं वाणिज्य में निचले पायदान पर रहने वाले सरायकेला, खरसावां, साहेबगंज, पश्चिमी सिंहभूम, खूंटी, गिरिडीह, देवघर व गुमला के जिला शिक्षा पदाधिकारी से जवाब मांगा गया।
इन अधिकारियों को यह बताना है कि किन कारणों से उनके यहाँ रिजल्ट खराब रहा। स्पष्टीकरण का जवाब तीन दिन के अंदर देना है, जबकि 12 जून को होने वाले राज्य स्तरीय समीक्षा बैठक में रिजल्ट की विस्तृत रिपोर्ट देनी है। बता दें, इंटरमीडिएट कला के रिजल्ट में पाकुड़, गोड्डा, साहेबगंज, पलामू, dumka व गढ़वा सबसे निचले पायदान पर हैं। कांग्रेस विधायक प्रदीप यादव की मौजूदगी में ईडी ने चलाया सर्च अभियान। कांग्रेस विधायक प्रदीप यादव की मौजूदगी में बुधवार को ईडी ने उनके सरकारी आवास में सर्च अभियान चलाया। बुधवार की देर शाम प्रदीप यादव Ranchi पहुंचे थे, जिनके बाद उनके सील पड़े घर को ईडी ने सर्च किया। इस दौरान ईडी के टीम ने विधायक के आवास के कमरों की गहन तलाशी ली। बता दें, कांग्रेस विधायक प्रदीप यादव बुधवार शाम Ranchi पहुंचे थे। Ranchi आने के बाद वह सीधे ईडी कार्यालय पहुंचे। इसके बाद ईडी की टीम के साथ वे डोरंडा स्थित विधायक आवास पहुंचे। ईडी की टीम करीब 10 बजे रात तक प्रदीप यादव के आवास पर जांच करती रही। इससे पहले मंगलवार को प्रदीप यादव के आवास पर जब ईडी की टीम पहुंची थी, तब वह मौजूद नहीं रहे थे। इंडियन कोस्ट गार्ड में कम है Jharkhand की भागीदारी, Cm Hemant. भारतीय तटरक्षक बल में Jharkhand के युवाओं की भागीदारी काफ़ी कम है। इनकी जानकारी मिलने पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने चिंता व्यक्त की है। इस बात का जिक्र तब हुआ जब भारतीय तटरक्षक बल कोस्ट गार्ड उत्तर पूर्व क्षेत्रीय मुख्यालय कोलकाता के आईजी इकबाल सिंह चौहान और कमांडेंट दीपक सिंह मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से मिलने उनके आवास पर पहुंचे। बता दें, भेंट वार्ता के दौरान मुख्यमंत्री ने आईजी इकबाल सिंह चौहान से भारतीय तटरक्षक बल के कार्यों की जानकारी ली। पूछा कि इस कोस्ट गार्ड में Jharkhand के कितने लोग शामिल हैं। इस पर आईजी इकबाल सिंह चौहान ने कहा है कि वर्तमान में कोस्ट गार्ड सेवा में Jharkhand के लोगों की संख्या काफ़ी कम है। यह जानने के बाद मुख्यमंत्री ने कहा कि भारतीय तटरक्षक बल Jharkhand में भी अपने कार्यों का प्रचार प्रसार करे, इस बल में हमारे राज्य के लोगों को भी मौका मिले। टाना भक्तों को लाठी से पीटकर जेल में ठूसना बड़ी साजिश। लातेहार में टाना भक्तों पर हुई कार्रवाई को लेकर कांग्रेस अपनी ही सरकार के विपक्ष में खड़ी हो गई है। कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष बंधु तिर्की ने पूछा है कि क्या ये उग्रवादी हैं। बता दें, Jharkhand कांग्रेस ने अपनी ही सरकार को घेरा है। मामला टाना भगत से जुड़ा हुआ है। नीतीश के विपक्षी एकजुटता अभियान का हिस्सा बनेंगे Cm Hemant. विपक्षी एकता पर Cm Hemant सोरेन ने बड़ा बयान दिया है। Cm Hemant विपक्षी एकता के साथ हैं। उन्होंने पटना में होने वाले विपक्षी महाजुटान में हिस्सा लेने के भी संकेत दिए हैं। इसके साथ ही उनकी दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल से भी मुलाकात होने वाली है। इससे विपक्षी एकता को धार मिलने की संभावना जताई जा रही है। वहीं बीजेपी इस मुद्दे को लेकर तंज कसते हुए दिख रही है। दरअसल 2024 के चुनावी जंग को होने में भले ही अभी देर हो, मगर जिस तरह से इसे लेकर तैयारियां अभी से शुरू हो गई है, उससे साफ लग रहा है कि अगले वर्ष लोकसभा को होने वाला चुनाव बेहद ही दिलचस्प होगा।
Ranchi में फार्मेसी की परीक्षा देने आए छात्रों पर लाठीचार्ज। नामकुम के राजा उलिहातू में डिप्लोमा इन फार्मेसी की परीक्षा के दौरान वाईबीएन यूनिवर्सिटी में छात्रों ने हंगामा कर दिया, जिसके बाद वहां सुरक्षा में तैनात पुलिस के जवानों ने छात्रों पर लाठियां बरसाई। दरअसल नामकुम के राजा उलिहातू में डिप्लोमा इन फार्मेसी की परीक्षा चल रही है। 29 मई से 6 जून तक यह परीक्षा आयोजित की गई। इस परीक्षा में विभिन्न राज्यों के छात्र शामिल हो रहे हैं। परीक्षा को लेकर जिला प्रशासन ने केंद्र के आसपास धारा एक लगा दी थी ताकि परीक्षा कदाचार मुक्त हो सके, लेकिन 31 मई को दूसरी पाली की हो रही परीक्षा में छात्रों ने जमकर हंगामा शुरू कर दिया। कृषि विभाग के खिलाफ Ranchi की सड़कों पर निकले जनसेवक। Ranchi की सड़कों पर जनसेवकों ने हाथों में तिरंगा लेकर कृषि विभाग के खिलाफ प्रदर्शन किया। जनसेवकों ने अपनी ग्यारह सूत्री मांगों के समर्थन में धुरुआ गोल चक्कर के पास सरकार के खिलाफ धरना दिया और अपनी मांगों को पूरा करने की अपील की। दरअसल सरकार के उदासीन रवैया से राज्य के कृषि विभाग के अधीन काम करने वाले जनसेवक आंदोलन पर हैं। बुधवार को हाथों में तख्ती और तिरंगा लेकर उन्होंने न्याय मार्च निकाला और Jharkhand मंत्रालय के सामने धरना दिया। हालांकि जनसेवक Jharkhand मंत्रालय का घेराव करने निकले थे, लेकिन बाद में उन्होंने अपना इरादा बदल दिया और न्याय मार्च के जरिए ग्यारह सूत्री मांगों को पूरा करने के लिए जनसेवकों ने बाद में धरना देकर विरोध जताया। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में हफ्ते में दो दिन खेलकूद। अब सरकारी स्कूलों के शिक्षकों और बच्चों को अतिरिक्त एक घंटा स्कूलों में नहीं बिताना होगा। स्कूली शिक्षा और स्वच्छता विभाग ने शिक्षकों की मांग पर मंगलवार को स्कूलों के लिए संशोधित दिनचर्या लागू कर दी है। बता दें कि इसी साल मार्च में शिक्षा सचिव की ओर से निर्देश दिया गया था कि स्कूलों में शिक्षण अवधि के बाद एक अतिरिक्त घंटे बच्चे को खेलकूद कराना है। इसे मंगलवार को जारी पत्र से फिलहाल रोक दिया गया है। अब शिक्षकों को अतिरिक्त समय में स्कूल में रहने की बाध्यता नहीं होगी। पूर्व के आदेश में एक अतिरिक्त घंटे की अवधि प्रातःकालीन अवधि में एक से दो बजे तक और दिन में तीन से चार बजे तक थी। स्कूलों के जरिए दिनचर्या पत्र के अनुसार अब सप्ताह में दो दिन वर्गवार खेल की घंटी प्रधानाध्यापक निर्धारित करेंगे, जो छठी या सातवीं घंटी में हो सकता है। सीबीएसई बोर्ड दसवीं बारहवीं सप्लीमेंट्री परीक्षा के लिए आवेदन शुरू। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई दसवीं और बारहवीं बोर्ड की परीक्षा में अगर आपको कंपार्टमेंट लगा है तो यह खबर आपके लिए है। बता दें सीबीएसई बोर्ड सप्लीमेंट्री परीक्षा देकर अपना रिजल्ट बेहतर कर सकते हैं। इसको लेकर सीबीएसई ने नोटिफिकेशन जारी किया है। जारी नोटिफिकेशन के अनुसार सप्लीमेंट्री परीक्षा के लिए छात्र एक जून से एलओसी जमा कर सकते हैं। वहीं दसवीं और बारहवीं बोर्ड की सप्लीमेंट्री परीक्षा सत्रह जुलाई को आयोजित होगी। जारी नोटिफिकेशन के अनुसार छात्र सप्लीमेंट्री परीक्षा के लिए एक जून से एलओसी जमा कर सकते हैं।
दिनेश गोप ने जमीन में गाड़ रखी थी अपनी जिप्सी। खूंटी जिले के रनिया में पुलिस ने पीएलएफआई सुप्रीमो दिनेश गोप के खिलाफ एक और सफलता पाई है। पुलिस ने जमीन के अंदर से दिनेश गोप की जिप्सी बरामद की है, जिसे लगभग आठ नौ साल पहले गरई स्थित विद्या विहार पब्लिक स्कूल के सामने जंगल क्षेत्र में जमीन के अंदर गड्ढा खोदकर छुपाया गया था। पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर यह कार्रवाई करते हुए खुदाई कर जिप्सी को बाहर निकाला। जिप्सी की स्थिति पूरी तरह से जर्जर हो गई है। पुलिस के अनुसार इसी जिप्सी में दिनेश गोप अपने हथियारबंद दस्ता के साथ घूमता था। जिप्सी को दिनेश गोप ने लातेहार से मंगाया था। तंबाकू के सेवन से करे परहेज, जागरूकता रथ निकला। विश्व तंबाकू निषेध दिवस के मौके पर हमें भोजन चाहिए तंबाकू नहीं के उद्देश्य को पूरा करने के लिए जागरूकता रथ को रवाना किया गया। वहीं तंबाकू से दूर रहने की अपील लोगों से की गई। इस दौरान रैली भी निकाली गई। यह रैली सिविल सर्जन कार्यालय से होते हुए फिरायालाल चौक एवं सदर अस्पताल तक गई। बता दें, राष्ट्रीय तंबाकू नियंत्रण कार्यक्रम के तहत हमें भोजन चाहिए तंबाकू नहीं के उद्देश्य को पूर्ण करने के लिए Ranchi civil surgeon doctor Vinod Kumar, राज्य नोडल पदाधिकारी doctor Lalit Ranjan Pathak, ACMO doctor Shashi Bhushan Khalgo एवं जिला नोडल पदाधिकारी डॉक्टर ए आर मुफ्ती एवं राष्ट्रीय सेवा योजना के नोडल पदाधिकारी अनुभव चक्रवर्ती द्वारा लोगों को तंबाकू सेवन के दुष्परिणामों से बचाने के लिए जागरूकता रथ को हरी झंडी दिखाकर शुभारंभ किया गया। Jharkhand के सभी 24 जिलों के इंटर आर्ट्स और कॉमर्स के टॉपर। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल ने मैट्रिक और इंटर साइंस का रिजल्ट जारी करने के एक सप्ताह बाद इंटर आर्ट्स और कॉमर्स के भी रिजल्ट जारी कर दिए। इंटर आर्ट्स और कॉमर्स दोनों में बेटियाँ ने बाजी मारी है। आर्ट्स में धनबाद जिले के कतरासगढ़ की कशिश परवीन ने पूरे राज्य में टॉप किया तो कॉमर्स में Ranchi की सृष्टि कुमारी स्टेट टॉपर बनी। बता दें, इंटर आर्ट्स में टॉप टेन में कुल 22 स्टूडेंट ने जगह बनाई है, जिसमें 16 लड़कियाँ शामिल हैं। Ranchi के सेंट जेवियर कॉलेज के छह स्टूडेंट ने टॉप टेन में अपना स्थान सुनिश्चित किया। वहीं इंटर कॉमर्स में टॉप टेन में 24 स्टूडेंट हैं, जिनमें 22 लड़कियाँ शामिल हैं। उर्सुला इंटर कॉलेज Ranchi की सबसे ज़्यादा 15 छात्राओं को टॉप टेन में जगह मिली है। देवघर से आठ साइबर ठग गिरफ्तार। साइबर थाने की पुलिस ने देवघर स्थित मधुपुर और पथरड़ा ओपी क्षेत्र में छापेमारी कर बैंक अधिकारी बनकर आम लोगों को अपने झांसे में लेकर ठगी करने वाले आठ साइबर ठगों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार ठगों के पास पुलिस ने 12 मोबाइल, 20 फर्जी सिम कार्ड, सात एटीएम कार्ड, एक पैन कार्ड सहित पाँच हजार रुपये नकद बरामद किया। जब्त की गई मोबाइल का देश भर में चौवन क्राइम लिंक मिला है। वहीं जब्त सिम कार्ड से भी साइबर क्राइम के सबूत मिले हैं। इस आधार पर सभी आरोपियों से पूछताछ के बाद जेल भेज दिया गया।
देश विदेश से देवघर पहुंच रहे आचार्य देव। सत्संग के आचार्य देव श्री श्री बाबाई दा का छप्पनवा जन्मदिन गुरुवार 1 जून 2023 को हर्षोल्लास पूर्वक मनाया जाएगा। इस अवसर पर सत्संग में कई कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा। यह सुबह चार बजे से शुरू होकर रात आठ बजे संपन्न होगा। इस दौरान सांस्कृतिक कार्यक्रम, मराठी ढोल एवं कुचिपुड़ी नृत्य का आयोजन किया जाएगा। इसके लिए देश के विभिन्न प्रांतों से कलाकार आ रहे हैं। इसमें हिस्सा लेने के लिए देश विदेश से अनुयायी देवघर पहुंच रहे हैं। इसको लेकर एक माह से तैयारी की जा रही है। सत्संग आश्रम को दुल्हन की तरह सजाया गया है। धन्यवाद।